हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज़ाद अतुल चैनल में आप सभी का स्वागत करते हैं। चूँकि यह मेरा पहला वीडियो है तो और मेरे चैनल का नाम आज़ाद से शुरू हुआ है तो मैंने सोचा क्यों ना आज़ाद के बारे में ही कुछ इस वीडियो में आप लोगों को बताया जाए। तो इनके बारे में महान क्रांतिकारी चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म 13 जुलाई 1906 को श्रीमती जगरानी देवी व पंडित सीताराम तिवारी के यहाँ मध्य प्रदेश में हुआ था। वे पंडित राम प्रसाद बिस्मिल की H R A Hindustan Republican Association में थे और उनकी मृत्यु के बाद नवनिर्मित हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी या एसोसिएशन एचएसआरए के प्रमुख चुने गए। मात्र चौदह वर्ष की आयु में अपनी जीविका के लिए नौकरी आरंभ करने वाले आज़ाद ने पंद्रह वर्ष की आयु में काशी जाकर शिक्षा फिर आरंभ की और लगभग तभी से सब कुछ त्याग कर गांधी जी के असहयोग आंदोलन में भाग लिया। दोस्तों, यह हम लोगों का सौभाग्य है कि हमारे देश में ऐसे महान क्रांतिकारी पैदा हुए। बहुत से लोग हैं जिन्होंने अपनी युवा अवस्था में या कहें तरुणावस्था में ही आज़ादी के आंदोलन में कूद गए। 1921 में मात्र 13 साल की उम्र में उन्हें संस्कृत कॉलेज के बाहर धरना देते हुए पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने उन्हें ज्वाइंट मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया। जब मजिस्ट्रेट ने उनका नाम पूछा तो उन्होंने जवाब दिया, आज़ाद। मजिस्ट्रेट ने पिता का नाम पूछा तो उन्होंने जवाब दिया, स्वाधीनता। मजिस्ट्रेट ने तीसरी बार घर का पता पूछा तो क्या जवाब था शानदार कि घर का पता है जेल। सोचिए कि तेरह साल की उम्र में कोई भी डर नहीं, केवल भारत की आज़ादी का जोश और जुनून था। उनके जवाब सुनने के बाद मजिस्ट्रेट ने उन्हें पंद्रह कोड़े लगाने की सज़ा दी। हर बार जब उनकी पीठ पर कोड़ा लगाया जाता तो वे महात्मा गांधी की जय बोलते। थोड़ी ही देर में उनकी पूरी पीठ लहूलुहान हो गई और उसी दिन से दोस्तों उनके नाम के साथ आज़ाद जुड़ गया। और जब मैं आज यह चैनल क्रिएट कर रहा था तो मैं सोच रहा था क्या नाम रखा जाए, तो फिर मेरे दिमाग में आया कि आज़ाद से बढ़िया कुछ भी नहीं हो सकता है। और उम्मीद है कि आप लोग चंद्रशेखर जी के जो उनका उपनाम आज़ाद है उस उस नाम से बने इस चैनल का सम्मान ज़रूर करेंगे और लोगों तक इसे ज़रूर पहुंचाएंगे।
आज़ाद को मूलतः एक आर्य समाजी साहसी क्रांतिकारी के रूप में ही ज़्यादा जाना जाता है। यह बात भुला दी जाती है कि राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्लाह खान के बाद की क्रांतिकारी पीढ़ी के सबसे बड़े संगठनकर्ता आज़ाद ही थे। भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव सहित सभी क्रांतिकारी उम्र में कोई ज़्यादा फर्क न होने के बावजूद आज़ाद की बहुत इज्जत करते थे। उन दिनों भारत भारतवर्ष को कुछ राजनीतिक अधिकार देने की पुष्टि से अंग्रेजी हुकूमत ने सर जॉन साइमन के नेतृत्व में एक आयोग की नियुक्ति की, जो साइमन कमीशन कहलाया। समस्त भारत में साइमन कमीशन का जोरदार विरोध हुआ था और उसे जगह जगह पर काले झंडे दिखाए गए। जब लाहौर में साइमन कमीशन का विरोध किया गया तो पुलिस ने प्रदर्शनकारियों पर बेरहमी से लाठियां बरसाई और उसी लाठी की चोट के चलते लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी। आज़ाद, भगत सिंह और तमाम क्रांतिकारियों ने उस पुलिस अधीक्षक को जिसने यह लाठी चलाने का आदेश दिया था, को मृत्युदंड देने का निश्चय कर लिया था। तो दोस्तों, आज़ाद के बारे में कहा जाता है कि वह सदैव निर्भीक रहते थे और इलाहाबाद वर्तमान का प्रयागराज, जहाँ कंपनी गार्डन जो पूर्व नाम था उसका अल्फ्रेड नोबल पार्क, उसका अब वर्तमान नाम आज़ाद जी के नाम पर रख दिया गया है। वहीं पे अंग्रेज़ों से लोहा लेते हुए इनकी मृत्यु हुई, लेकिन वहाँ भी इन्होंने अपनी आज़ादी का परिचय दिया और बंदूक में बची एक गोली से स्वयं को मार लिया। मतलब कोई भी अंग्रेज़ यह नहीं कह सकता कि आज़ाद को हमने मारा है, बल्कि आज़ाद ने आज़ाद को खुद मारा। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों ने इस वीडियो को देखा। उम्मीद है कि आप इस चैनल को आगे तक ले जाएंगे। इस चैनल का बस यही उद्देश्य है कि समाज में जितनी भी घटनाएं घट रही हैं उनको हम इस चैनल के द्वारा आप लोगों के सामने लाएं। बस आप लोगों का प्यार और समर्थन मिलता रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।